अपनी कुशल नेतृत्व क्षमता के कारण अलग पहचान रखने वाले मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को केंद्र में कृषि विभाग का दायित्व सौंपा गया है। कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान के समक्ष कृषि क्षेत्र को ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए कई चुनौतियाँ हैं। इनमें सबसे बड़ी चुनौती फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य है। फसलों का समर्थन मूल्य तय करने एवं इसको कानूनी दर्जा दिए जाने को लेकर किसान संगठन लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं। इधर दूसरी ओर केंद्र में सत्तारूढ़ बीजेपी ने भी विधानसभा चुनाव 2023 के पहले खरीफ एवं रबी सीजन की प्रमुख फसल धान एवं गेहूं का समर्थन मूल्य क्रमशः 3100 और 2700 रुपये प्रति क्विंटल किए जाने की घोषणा की थी। लेकिन विधानसभा चुनाव खत्म होने के बाद यह मूल्य वृद्धि समर्थन मूल्य में यह वृद्धि नहीं हुई। इसके स्थान पर मध्य प्रदेश एवं राजस्थान सरकार ने गेहूं की खरीदी पर 125 रुपये प्रति क्विंटल का बोनस दिया। इन दोनों राज्यों में गेहूं का समर्थन मूल्य 2400 रुपये प्रति क्विंटल रहा। केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान अपने कुशल नेतृत्व के लिए जाने जाते हैं। मुख्यमंत्री रहते शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश में कृषि क्षेत्र और किसानों के लिए कई बड़े काम किए हैं। उनके कार्यकाल में प्रदेश को सात बार कृषि कर्मण अवार्ड मिला है। उनकी इसी कार्यप्रणाली को ध्यान में रखते हुए मोदी सरकार ने उन्हें कृषि मंत्रालय की जिम्मेदारी दी गई है। मध्य प्रदेश में लाडली बहन योजना एवं लाडली लक्ष्मी योजना शिवराज सिंह चौहान की ही then है। अब शिवराज सिंह चौहान के जिम्मे केंद्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय है। इन दोनों विभागों का बजट करीब तीन दशमलव शून्य सात लाख करोड़ है। ऐसे में यह साफ है कि मध्य प्रदेश में मामा के नाम से चर्चित शिवराज अब देश के किसानों के भाई बनकर उनका दर्द बांटेंगे और उनकी समस्याओं को हल करेंगे। किसानों की सबसे बड़ी समस्या न्यूनतम समर्थन मूल्य की है। फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य सही तरीके से तय हो एवं मिले तो किसानों को बहुत फायदा हो सकता है। नई सरकार के गठन के बाद किसानों की कुछ मांगों पर पुनर्विचार होने वाला है। इनमें सबसे बड़ी मांग MSP में वृद्धि करने की है। बताया जा रहा है कि सरकार का गठन होते ही MSP में 8 से 10 परसेंट की बढ़ोतरी होने की संभावना है। धान, दलहन, तिलहन, मोटे अनाज और कपास के जैसी खरीफ फसलों के किसानों को MSP से बढ़ने से खासा प्रोत्साहन मिलेगा। खरीफ फसलों के MSP में वृद्धि करने से खासकर सोयाबीन एवं धान उत्पादक किसानों को फायदा मिलेगा। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक भाजपा शासित केंद्र सरकार 2024 से 25 के खरीफ सीजन में उत्पादित फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP में 5 से 10 प्रतिशत की बढ़ोतरी की घोषणा करने की तैयारी में थी, किंतु महंगाई दर में वृद्धि होने के डर से यह नहीं कर पाई। MSP में बढ़ोतरी से खाद्य महंगाई भी बढ़ने का डर बना हुआ था। चुनाव खत्म होने के बाद MSP में वृद्धि होना तय है।
हालांकि यह वृद्धि कितनी होगी यह अभी तक क्लियर नहीं है। बताया जा रहा है कि भाजपा अपने घोषणा पत्र के अनुरूप धान का समर्थन मूल्य 3100 एवं गेहूं का समर्थन मूल्य 2700 रुपये प्रति क्विंटल कर सकती है। इसका फायदा बीजेपी को अगले वर्ष इसी वर्ष महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में हो सकता है। Bureau report, Market Times TV.